चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Phantom wallet में अपना अकाउंट कैसे क्रिएट करेंगे। दोस्तों आप देख रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे कॉइन आ रहे हैं जो सोलाना के नेटवर्क को यूज़ करते हैं एंड सोलाना के नेटवर्क पे यानी सोलाना के ब्लॉकचेन पे जो कॉइन बनी हुई होती है उसे बाई करने के लिए हमें एक Solana Wallet की आवश्यकता पड़ती है। तो Solana Wallet हालांकि बहुत सारे हैं दोस्तों, लेकिन उसमें से एक काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर एंड स्मूथ काम करने वाला वॉलेट Phantom wallet के बारे में इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे इस पे अकाउंट क्रिएट करेंगे। डिटेल में दोस्तों हम इसके बारे में जानने वाले हैं, तो वीडियो को स्किप किए बगैर पूरा का पूरा देखिएगा। और मैं ये वीडियो दोस्तों आप लोगों को डिमांड पे ही बना रहे थे बना रहा हूँ, क्योंकि इसके पहले मैंने जब इस कॉइन के बारे में बताया था कीसॉन कॉइन जो सोलाना के ब्लॉकचेन पे बनी हुई है, और इसे बाई करने के लिए दोस्तों हमें Phantom wallet की आवश्यकता पड़ेगी। तो आप लोगों में से बहुत सारे ऐसे हैं यूजर्स हैं, व्यूअर्स हैं, most of the viewers generally Trust Wallet and MetaMask को ही यूज करना आता है एंड Phantom wallet का शायद ही बहुत ही कम ही लोग जो है यूज़ करते होंगे। तो आज से सीख लीजिए, बहुत सारे कॉइन जो सोलाना पे होंगे इसे आप बाई कर सकते हैं Phantom wallet से। तो इस कॉइन को भी, कीसॉन कॉइन को भी बाई करने के लिए दोस्तों Phantom wallet की आवश्यकता पड़ती है। तो चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है do subscribe right now. साथ में दोस्तों ये मेरा Telegram चैनल है, जो लोग अभी तक मुझसे Telegram चैनल पे नहीं जुड़े हैं जल्दी से जुड़ जाइए, क्योंकि बहुत सारे अपडेट एंड न्यूज वहाँ भी शेयर करता रहता हूँ। लिंक देखेंगे वीडियो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से डायरेक्टली आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर बात करें सोलाना के बारे में तो सोलाना एक डिसेंट्रलाइज एंड फास्टेस्ट ब्लॉकचेन है। सोलाना को पहचान की आवश्यकता नहीं है आज के डेट में। अगर इसको इकोसिस्टम की बात करें तो इसके इकोसिस्टम में बहुत सारे बड़े बड़े प्रोजेक्ट आते हैं और एक दो प्रोजेक्ट नहीं है दोस्तों। आप टोटल देखेंगे तो यहाँ पर लगभग में आठ सौ उन्नासी प्रोजेक्ट इसके अंदर में आते हैं, इसके इकोसिस्टम में। आप ये सारी चीज़ें देख रहे हैं, ये सारे के सारे चीज़ें ब्लॉकचेन यानी सोलाना के ब्लॉकचेन पे बनी हुई है, इसके इकोसिस्टम के अंदर आते हैं। चाहे ये सीरम हो, जैसे ये डीफाई डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है, उसी तरीके से आठ पंक्स एनएफटी देखेंगे तो ये एनएफटी है। फिर जीरो वन देखेंगे डीएफआई डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है, एक्सचेंज है। ऑडियंस देखेंगे काफ़ी मोस्ट पॉपुलर ऐप्स वगैरह है, डीएफआई लैंड है। तो बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिखने मिलेंगे इसके इसके आप इकोसिस्टम के अंदर में। तो इसमें से एक आते हैं इसके इकोसिस्टम के अंदर एक आते हैं दोस्तों Phantom wallet, जिस पे हम लोग अकाउंट क्रिएट करना सीखेंगे। तो चलिए आते हैं Phantom wallet पे। तो इसे अकाउंट क्रिएट करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है वो होगा कि आ जाना है अपने ब्राउजर में। तो मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन किया हुआ, तो आप भी कोशिश करें क्रोम ब्राउज़र का ही इस्तेमाल करें। इसका एप्लीकेशन अभी मुझे प्ले स्टोर में कहीं भी देखने को नहीं मिला है। आज मैंने फाइंड करने की कोशिश किया था, बट अभी तक मुझे कोई भी Phantom wallet प्ले स्टोर पे नहीं दिखा है। अगर कुछ ऐसा अपडेट होगा तो मैं आपको शेयर कर दूंगा अपना Telegram चैनल पे भी और साथ में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक को फिर डाल दूंगा आगे चलकर, अगर मुझे जैसे ही मिलता है। लेकिन अभी आप सर्च करेंगे प्ले स्टोर पे तो बहुत सारे फैंटम के नाम से वॉलेट दिखेंगे, बट वो एक्चुअल यानी ओरिजिनल नहीं है, तो इसलिए अवॉइड करें उसे। मैं बता रहा हूँ कि अभी आपको मिलेगा नहीं। तो ब्राउज़र का इस्तेमाल करें एंड अपने ब्राउज़र को एक वॉलेट में कन्वर्ट कर ले, Phantom wallet में। सबसे पहले आपको क्या करना है, ऐड टू क्रोम, यानी इस फैंटम को क्या करना है, अपने क्रोम एक्सटेंशन को ऐड कर देना है। तो इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के साथ आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। फिर उसके बाद क्या करना है दोस्तों, ऐड टू क्रोम कर लेंगे, यानी ये एक्सटेंशन आपके क्रोम में ऐड हो जाएगा। जैसे दोस्तों फैंटम एक्सटेंशन ऐड हो जाएगा क्रोम में, तो उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस बाय डिफ़ॉल्ट ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है create new wallet. First time account create कर रहे हैं तो आपको क्लिक करना होगा क्रिएट न्यू वॉलेट पे। इस पे जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो ध्यान रखें ये आपका सीड फ्रेज है, इसे कभी भी भूलना नहीं है, हमेशा ध्यान में रखना है। अगर आप इसे भूल गए, अच्छे तरीके से इसे अपने डायरी में नोट करके रखें, कहीं भी किसी भी जगह लैपटॉप वगैरह में सेव, लैपटॉप में सेव करने की ज़रूरत नहीं है, इसे अपने डायरी में सिक्योर करके रखें, लिख करके रखें। अगर वो खो जाए, क्योंकि लैपटॉप में इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि वहाँ से हैक भी हो सकती है या फिर आपका लैपटॉप क्रैश हो गया तो ये सीट्स अगर चले गए और आपके वॉलेट में अगर पैसे बहुत ज़्यादा है तो वो रिकवर किसी भी हाल में नहीं होने वाले हैं। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि इसे दो तीन जगह इस सीट्स को लिख कर रखें, डायरी में रखें, ज़्यादा अच्छा है। तो इसे मैं क्या करता हूँ, फटाफट सबसे पहले मैं इसे नोट कर लेता हूँ। आप लोग भी दोस्तों इसी तरीके से आप क्या करना है, नोट कर लेना है। इसे नोट करने के बाद आप यहाँ पर कॉपी पर क्लिक करके कॉपी भी कर सकते हैं। कॉपी करने के बाद okay I saved it somewhere click कर देना है। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड क्रिएट करेंगे, फिर सेम पासवर्ड को यहाँ पर कंफर्म पासवर्ड के कॉलम में डालेंगे and I agree to term of services पे क्लिक करके सेव कर लेना है। तो चलिए हम फटाफट एक पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं। सेव बटन पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो उसके बाद आपको यहाँ पर ऐसा ऑप्शन आएगा, कीवर्ड शॉर्टकट के लिए बोला जा रहा है, बट यहाँ पर सिंपल आप क्या करेंगे, कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ सिंपल लिखा जा रहा है you are all done, यानी आप सेट हो चुके हैं। तो यहाँ पर जस्ट आपको क्या करना है, फिनिश बटन पे क्लिक कर लेना है और आपका वॉलेट जो है क्रिएट हो चुका है। तो एक बार हम देख लेते हैं अपने वॉलेट को, तो एक्सटेंशन में आपको यहाँ पर मिल जाएगा, तो एक बार चेक कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों आप एक्सटेंशन पे क्लिक करेंगे और फैंटम एक्सटेंशन को ओपन कर लेंगे। जैसे ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। तो let it open, open होने देते हैं और यही आपका वॉलेट है। इसी तरीके से वॉलेट होगा, जिस तरीके से आप अपने फ़ोन में ओपन करते हैं, ट्रस्ट वॉलेट को देखते हैं, ठीक उसी तरीके से इनका भी वॉलेट है। तो एक बार इसे ओपन होने देते हैं, अभी ये सर्चिंग ले रही है।
देखेंगे दोस्तों ये ओपन हो चुकी है। अभी मेरा ये आपको डेमो दिखा रहे हैं तो कुछ भी बैलेंस यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। फर्स्ट टाइम अकाउंट है, यहाँ आज डिपॉजिट एंड सेंड का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर देखेंगे डी ऐप्स यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ एक्सचेंज का ऑप्शन दिया जा रहा है। तो आपको वही फीचर देखने को मिलेंगे जो जनरली आपको ट्रस्ट वॉलेट वगैरह में देखने को मिलती है। तो इस तरीके से दोस्तों आप ईजी वे में फैंटम पे अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। अब यहाँ से किसी भी टोकन को बाई करना चाहते हैं तो बाई इजी तरीके से हो जाएगा, लेकिन बाई करने का यही कीसोन टोकन को हम बाई करके आपको दिखाएंगे, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों आपको करके दिखाने वाले हैं। इस वीडियो में मैं नहीं दिखाने वाला हूं क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी होने वाली है, इसलिए दोस्तों क्रिएट तो हो चुका है वॉलेट, बट नेक्स्ट वीडियो में आपको हम टोकन को बाई करके दिखाएंगे जो सोलाना नेटवर्क को सोलाना नेटवर्क को यूज़ करती है। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।